C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का पाठ चौदह, Baswa Ka Khet, पृष्ठ एक सौ तेरह। मैं हूँ Baswa. मैं कर्नाटक के वेलवनिका गाँव में रहता हूँ। मेरे अप्पा किसान हैं। जुलाई का महीना है। हर बार की तरह इस बार भी अप्पा प्याज की फसल उगाने की तैयारी में हैं। खेती करने के लिए अप्पा को कितने सारे काम करने पड़ते हैं। जब ज़रूरत पड़ती है तो अप्पा मुझे अपने साथ खेत में ले जाते हैं। पिछले कुछ दिनों में अप्पा ने खूंटी की मदद से खेत की मिट्टी को नरम किया है। पता करो। Baswa के इलाके में तो खूंटी से खेत की मिट्टी को नरम करते हैं। तुम्हारे इलाके में इसे क्या कहते हैं? उसका चित्र बनाओ और चर्चा करो। पृष्ठ एक सौ चौदह। किसी किसान या अपने बड़ों से पूछो कि उनके इलाके में खेतों में क्या-क्या उगाया जाता है। खेती का हुनर। अप्पा इस बार भी खेत में प्याज के बीज बोएँगे। बैल कुरिगे को खींचते जाएँगे और अप्पा पीछे-पीछे बीज डालते जाएँगे। अप्पा को इस तरह कुरिगे में बीज डालते देख मेरा भी ऐसा करने को मन करता है, पर शायद मैं इसके लिए अभी छोटा हूँ। अप्पा मुझे बीज नहीं डालने देते, कहीं मेरे हाथों से ज़्यादा बीज न गिर जाएँ। थोड़े-थोड़े बीज गिराना बहुत मुश्किल है। पता नहीं मैं कब कर पाऊँगा। जानवर के अलावा और किसी तरीके से खेत जोता जा सकता है? प्याज की फसल। बीज बोए लगभग दस दिन हो गए हैं। प्याज के छोटे-छोटे पौधे निकल आए हैं। साथ ही निकल आई है खरपतवार। तुम जानते हो ना खरपतवार? तुमने किसी खेत या बगीचे में देखा ही होगा कि कुछ पौधे बिना बोए अपने आप ही उगाते हैं। वह ही होती है खरपतवार। अप्पा कहते हैं कि इसे निकालना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो सारा खाद पानी खरपतवार ही ले लेगी और प्याज की फसल कम हो जाएगी। मैं भी खरपतवार निकालने में अप्पा, अम्मा और काका की मदद करूँगा।
प्याज के खेत में। हर रोज़ पौधों को बढ़ता देख मुझे बहुत खुशी होती है। अब तो ये पौधे खूब बड़े हो गए हैं, मेरे घुटनों तक ऊंचे ऊंचे पत्ते भी पीले होकर सूख गए हैं। अब प्याज निकलने के लिए बिल्कुल तैयार है। जिस फसल को आपने खेत में लगे देखा है, उसका चित्र बनाओ। जानते हो क्यों? अब प्याज के तैयार पौधों को निकालना है। प्याज की फसल में यह काम सबसे अधिक ज़रूरी है। अप्पा, अम्मा, काका, छोटी माँ और मैं सभी जुटकर यह काम करेंगे। समय से प्याज नहीं निकालें तो सारे प्याज ज़मीन के नीचे ही सड़ जाएँगे। फिर तो सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। क्या तुम भी Baswa की तरह किसी काम में अपने घर के बड़ों की मदद करते हो? किस काम में? पृष्ठ 116। वह काम करना तुम्हें कैसा लगता है? प्याज की फसल। अरे वाह, इस बार तो बहुत मोटे मोटे प्याज निकले हैं। घर में सभी बहुत खुश हैं। अम्मा और छोटी माँ ने इलिगे की मदद से प्याज को पौधों से अलग कर लिया है। हाथों को इलिगे पर ध्यान से चलाना होता है, नहीं तो हाथ कटने का डर रहता है। अप्पा और काका ने मिलकर प्याज को बड़ी बड़ी बोरियों में भरकर बाँध दिया है। अब अप्पा इन्हें मंडी में बेचने के लिए ट्रक में लेकर जाएँगे। प्रश्नों के उत्तर कॉपी में लिखो। Baswa कुछ दिन तक स्कूल क्यों नहीं जा सका? क्या तुम्हारे घर के आसपास कोई खेत है? वहाँ क्या-क्या उगाया जाता है? पृष्ठ 117। Baswa के अप्पा मंडी में प्याज बेचने के लिए ट्रक में जाते हैं। सोचो, जिन जगहों पर पक्की सड़क नहीं होती, वहाँ फल सब्जियों को कैसे ले जाया जाता होगा? कौन-कौन सी गाड़ियों में फल और सब्जियाँ ले जाई जाती हैं? किसी एक गाड़ी का चित्र कॉपी में बनाओ। पता करो और लिखो। पाठ में जिन औजारों के नाम आए हैं, उनके चित्र ढूंढकर उनके नाम लिखो और लिखो तुम्हारे इलाके में उसका क्या नाम है और वह औजार किस काम आता है। पृष्ठ 118। फसल उगाने के लिए कई तरह के काम करने होते हैं। हम काम बता रहे हैं, उन्हें सही क्रम में लिखो।
सिंचाई, कटाई, बुआई, खुदाई, छंटाई, पकी फ़सल बोरों में भरना। इन कामों को सही क्रम में लिखो। Baswa Ka Khet. अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का चौदहवां पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.